आज शाम मोदी कैबिनेट की एक अहम बैठक है, जिसमें MSP बढ़ाने को लेकर बड़ा फैसला हो सकता है। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार खरीफ की फसलों पर MSP बढ़ाने की तैयारी में है और आज ही कैबिनेट मीटिंग में इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल सकती है। इस साल चुनाव और नई सरकार के गठन की वजह से इसमें देरी हुई है। गौरतलब है कि पिछले साल सात जून को खरीफ फसलों की MSP बढ़ाई गई थी। वहीं इस साल लोकसभा चुनाव और नई सरकार के गठन की वजह से इसमें देरी हुई है। फसलों का दाम बढ़ाने का प्रस्ताव कृषि लागत एवं मूल्य आयोग देता है। आयोग की इस बारे में पहले बैठक हो चुकी है। बता दें कि मोदी कैबिनेट आज खरीफ की फसलों की MSP बढ़ाने का फैसला कर सकती है। केंद्र सरकार लगभग 12 फसलों की MSP बढ़ा सकती है। इन फसलों में धान, ज्वार, बाजरा, रागी, मक्का, अरहर, मूंग, उड़द, मूंगफली, सोयाबीन, कपास और तिल शामिल हैं। गौरतलब है कि पंजाब हरियाणा में किसान MSP बढ़ाने को लेकर आंदोलनरत हैं। किसानों ने रेलवे ट्रैक जाम करने के साथ ही कई टोल भी बंद कराए हैं। हालांकि सरकार किसान संगठनों के साथ कई दौर की बातचीत कर चुकी है, लेकिन वार्ता के नतीजे वही रहे जो होते आए हैं। अब किसानों के आंदोलन को नरम करने के लिए सरकार ये मरहम लगा रही है। इसमें फसलों की MSP बढ़ाने का एक फैसला हो सकता है। हालांकि अभी ये खबर सूत्रों के हवाले से मिली है। पूरी बात गुरुवार शाम को कैबिनेट बैठक होने के बाद ही स्पष्ट हो पाएगी। Bureau report, market times TV.